होपफुली आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी चल रही होगी। मेरा नाम है प्रशांत और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Exam Rays. जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग को पता होगा कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत आने वाले atomic mineral directorate for exploration and research से जो वैकेंसी आई थी उसकी एग्ज़ाम डेट लगभग आ ही गई है। आपके कुछ ही दिनों बाद आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे और जनवरी के लास्ट तक आपके एग्ज़ाम भी कंडक्ट हो जाएंगे। ऐसे में दोस्तों आप सभी लोग के मन में क्वेश्चन आता है कि ये जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम पे किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, इसका सिलेबस क्या होता है और अपने को किस टाइप से प्रिपरेशन करनी चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो पे मैं इसी की रिकॉर्डिंग वीडियो लेके आया हूँ, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों एएमडी की तरफ से आपके लिए बहुत सारी वैकेंसी आई हुई थी, जैसे कि scientific assistant B, physics, chemistry, geology, electronic and instrumentation, computer science, electrical, civil, ये साइंटिफिक असिस्टेंट की वैकेंसियाँ आई हुई थी। इसमें बहुत सारी पोस्ट आई हुई थी जिसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी डिफाइन किया गया है। दोस्तों आज मैं इन्हीं के सिलेबस के बारे पे कंप्लीट डिस्कशन करने वाला हूँ। यहाँ पे और भी कई पोस्टें हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं technician B, physics, electronic instrumentation, laboratory, plumber, binding और भी कई पोस्ट आई हुई थी, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। ऐसे में दोस्तों आप सभी लोग के मन में क्वेश्चन आता होगा कि यहाँ पे किस टाइप का क्वेश्चन पेपर आता है, इसका सिलेबस क्या रहता है, तो इसी के बारे पे मैं कंप्लीट डिस्कशन करने वाला हूँ। दोस्तों अभी मैंने साइंटिफिक असिस्टेंट के जितने भी पोस्ट के बारे में बताया है, चाहे वह फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, जियोलॉजी हो, सिविल हो, ठीक है ना, इन सभी डिसिप्लिन का एक सेम सिलेबस है। यहाँ पे आपका सिलेक्शन दो स्टेज पे होगा। पहले स्टेज पे आपका रिटन टेस्ट होगा, इसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इसके बाद आपके यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों अपन यहाँ पे जान लेते हैं कि यहाँ पे आपके रिटन एग्जाम पे किस टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, कितने क्वेश्चन रहेंगे, निगेटिव मार्किंग रहेगी कि नहीं रहेगी, और यहाँ पे आपको कितने टाइमिंग मिलेगी। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपके सौ क्वेश्चन आएंगे। कितने क्वेश्चन आएंगे? हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे। कितने मार्क्स के रहेंगे? तीन सौ मार्क्स के रहेंगे, यानी कि पर क्वेश्चन तीन मार्क्स का रहेगा। अब बात करते हैं क्या यहाँ पे निगेटिव मार्किंग रहेगी, तो मैं आपको बता दूं, जी हाँ, आप यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी रहेगी। यदि आप किसी क्वेश्चन के आंसर को गलत करते हैं ना, तो वहाँ पे आपके एक मार्क्स काट लिए जाएंगे। और इन क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको दो घंटे की टाइमिंग दी जाएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं।
दोस्तों अब मैं आपको बताने वाला हूँ साइंटिफिक असिस्टेंट बी फिजिक्स के सिलेबस और इसके क्वेश्चन के बारे में कि ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, आपकी जो पोस्ट आई थी ना ग्रेजुएशन लेवल पे आई थी। किस लेवल पे आई थी? ग्रेजुएशन लेवल पे आई हुई थी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों इसका साफ मतलब हुआ कि आपके जो क्वेश्चन आने वाले हैं ना, आपने जो ग्रेजुएशन पे फिजिक्स को पढ़ा है उसी में से क्वेश्चन आने वाले हैं। लेकिन दोस्तों मेरा सजेशन आप सभी लोग से ये भी रहेगा, आपका आपको क्या करना है, आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ के फिजिक्स को भी एक बार देख सकते हैं। वैसे सारे क्वेश्चन तो ग्रेजुएशन लेवल के ही रहेंगे, तो आपको एक बार क्या करना है, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के क्वेश्चन को भी आप देख लीजिए फिजिक्स के। इसी तरह से केमिस्ट्री के भी क्वेश्चन रहेंगे। आपने जो ग्रेजुएशन पे केमिस्ट्री पढ़ी है ना, उन्हीं में से सारे क्वेश्चन आने वाले हैं, ठीक है ना। आपके सौ क्वेश्चन आएंगे और ये सौ क्वेश्चन ग्रेजुएशन लेवल के ही रहेंगे। हो सके तो आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ की केमिस्ट्री को भी पढ़ सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है ना। तो ये आपके ऊपर है, यदि आप इलेवेंथ ट्वेल्थ और बीएससी लेवल के जितने भी फिजिक्स थे ना, फिजिक्स केमिस्ट्री थे, आप उनको पढ़ के चले जाते हैं तो आपके सारे क्वेश्चन उन्हीं में से आ जाएंगे। इसी तरह से बात आती है जियोलॉजी की। तो आपने बीएससी लेवल पे जो जियोलॉजी के क्वेश्चन पढ़े हैं ना, सेम क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे, तो आप यहाँ पे देख लीजिए। इसी तरह से सिविल के लिए है, कंप्यूटर साइंस के लिए है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मैंने बता दिया। दोस्तों यदि आप रिटन टेस्ट को क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपका यहाँ पे एक इंटरव्यू होगा और इंटरव्यू के बेसिस पे ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होगा। होपफुली आप सब लोग साइंटिफिक असिस्टेंट के सारे पोस्ट के सिलेबस के बारे में समझ गए होंगे। फिर भी आपको किसी भी तरह का डाउट है ना तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों यदि आपने एएमडी की टेक्नीशियन बी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, यदि आपने टेक्नीशियन बी की किसी भी डिसिप्लिन यानी कि किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है तो उसका सेम सिलेबस है कि किस क्रम पे आपका पेपर होगा। तो मैं आपको बता दूं, यदि आपने टेक्नीशियन के लिए अप्लाई किया है ना तो आप यहाँ पे तीन स्टेज पे पेपर होंगे। पहले स्टेज पे क्या होगा, पहले स्टेज पे आपका प्रीलिम टेस्ट होगा जो कि क्वालिफाई नेचर का रहता है, बहुत ही सिंपल आता है, इसे आप सभी लोग आसानी से क्रैक कर लेंगे। इसके बाद क्या होता है, एडवांस टेस्ट होता है। एडवांस टेस्ट पे क्या होता है, आपने जो आपकी जो डिसिप्लिन थी, जैसे कि आप इलेक्ट्रिकल के लिए अप्लाई किए थे, इलेक्ट्रीशियन के लिए अप्लाई किए थे, तो उन्हीं में से क्वेश्चन आएंगे और आपकी जो मेरिट डिसाइड होती है ना, एडवांस टेस्ट के आधार पे ही डिसाइड होती है। यदि आप स्टेज वन को क्लियर कर लेते हैं तो स्टेज टू आपको देने को मिलता है। यदि आप स्टेज टू को भी क्लियर कर लेते हैं तो आपको स्किल टेस्ट देने को मिलता है, ठीक है ना। और आपका जो फाइनल सिलेक्शन होता है ना, एडवांस टेस्ट के आधार पे ही होता है, यानी कि स्किल टेस्ट और स्टेज वन सिर्फ क्वालिफाई नेचर के होते हैं। होपफुली आप सभी लोग इसके सिलेबस को समझ गए होंगे। और आपके जो एडवांस टेस्ट पे क्वेश्चन आएंगे ना, आपने जिस डिसिप्लिन या फिर किसी पोस्ट के लिए डाला है ना, उसी पोस्ट के क्वेश्चन आपके यहाँ पे आएंगे।
अब दोस्तों बात करते हैं अपर डिवीज़न क्लर्क के लिए। तो अपर डिवीज़न क्लर्क का जो एग्जाम होता है ना, यहाँ पे आपके दो लेवल होते हैं। पहले पे आपका ऑब्जेक्टिव लेवल का क्वेश्चन होगा, इसके बाद डिस्क्रिप्टिव लेवल का पेपर होगा। तो मैं आपको बता देता हूँ लेवल वन पे किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, general English, general knowledge, general intelligence and reasoning और मैथ के क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं। जो लेवल वन रहता है सिर्फ क्वालिफाई नेचर रहता है, आपका यहाँ पे एग्जाम पे आपके मार्क्स यहाँ पे नहीं जुड़ते हैं। इसके बाद आपका रिटन टेस्ट होता है और आपकी जो मेरिट डिसाइड होती है ना, इसी के आधार पे ही डिसाइड होती है। अब दोस्तों बात करते हैं ड्राइवर पोस्ट के लिए, क्योंकि ड्राइवर की ही सबसे ज़्यादा वैकेंसी यहाँ पे आई हुई थी। यहाँ पे भी सेम प्रोसीजर पे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है। लेवल वन पे आपका रिटन टेस्ट होता है और लेवल टू पे आपका ड्राइविंग टेस्ट होता है। और आपका जो लेवल वन रहेगा ना, लेवल वन पे इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि जनरल इंग्लिश, ठीक है ना, general Hindi, general awareness, reasoning, math, इन सभी क्वेश्चन यहाँ पे आते हैं, ठीक है ना। सौ क्वेश्चन रहते हैं और यहाँ पे सौ मार्क्स के रहते हैं, यहाँ पे निगेटिव मार्किंग नहीं रहती है। दोस्तों इसी तरह से Security Guard पे भी होता है, लेकिन Security Guard पे क्या होता है, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट पहले हो जाता है, इसके बाद आपका रिटन टेस्ट होता है और इसके बाद आपका यहाँ पे सिलेक्शन होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। होपफुली आप सब लोग इनके सारे सिलेबस को समझ गए होंगे। फिर भी आपको किसी भी पोस्ट के सिलेबस के बारे में डाउट है ना, तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि मैं इनके सिलेबस के आधार पे एक मॉडल पेपर को तैयार करूं, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपको सेम सिलेबस के अनुसार एक मॉडल पेपर तैयार करूंगा, जिससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपकी एग्जाम पे किस टाइप के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपके लिए मॉडल पेपर और सैम्पल पेपर ज़रूर बनाऊंगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।